नमस्टे रोस्टो स्वागेट है आपका इस वीडियो में इस वीडियो में हम जानेंगे पुरानी कमणी का पी अप न्यू कमणी में टांसपर करने के बारे में तो चले जानते इसके बारे में आगे मैं अपने smartphone में आपको PF को transfer करने के बारे में बटाऊंगा तो इस तरह से आप भी कर सकते है तो सबसे पहले अपने smartphone के Chrome browser में UN member site को open करे इस site को हमें smartphone में desktop mode में use करना होगा तो desktop mode में use करने के लिए Chrome browser के 3 dot पर click करे उसके बाद desktop site option पर click करके इस site को desktop mode में open करे उसके बाद अपना UN number, password और capture को enter करके अपने UN account में sign in करे UN account को open करने पर e-nomination का alert आएगा इस alert को हटा दे PF transfer process करने से पहले आपको कुछ चीज़े को कर लेना है जैसे कि यहाँ पर view पर click करके service history पर click करके अंदर आपकी service history को check कर लेना है और जिस old member ID को जिस old service को आप transfer करना चाहते है उसको check कर लेना है साथ ही उसमें date of exit add है की नहीं वो भी check कर ले UN account में adder KYC के अलावा bank KYC भी add करे bank KYC add करने के लिए यहाँ पर manage पर click करे उसके बाद KYC option पर click करके KYC को हम कर सकते हैं तो KYC को किस तरह से करना है मैंने उस पर अलग वीडियो बना के रखे उस वीडियो की link आपको इस वीडियो को decision में मिल जाएगी और इसके अलावा हम mark exit पर click करके हमारी member ID में old service में हम date of exit को add कर सकते तो date of exit को किस तरह से add करना है तो मैंने उस पर अलग वीडियो बना के रखे उस वीडियो की link भी आपको इस वीडियो की decision में मिल जाएगी तो PF transfer process करने से पहले आपकी old service को check कर ले और old service में date of exit add है कि नहीं वो भी check कर ले नहीं है तो date of exit add करे उसके अलावा bank KYC add नहीं है तो वो भी करे तो अब finally जानते है PF transfer करने के बारे में तो उसके लिए यहाँ पर online services option पर click करे उसके बाद one member one EPF account transfer request option पर click करे अब कुछ इस तरह से new page open होगा यहाँ पर थोड़ा नीचे scroll करना है अब यहाँ पर हमें सबसे पहले previous employer या present employer को select करना है जो हम transfer claim submit करेंगे उसे हमें previous employer यानी की all employer से अप्रूग करवाना है या फिर present employer यानी की new employer से अप्रूग करवाना है उसके बार यहाँ पर UN number एंटर करे और get detail बटन पर click करे तो मैं यहाँ पर present employer को select करके UN number को enter करके get detail पर click करके आपको आगे रिखाता हूँ अगर आपके UN में एक ही all member ID होगी तो get detail बटन पर click करते ही उस member ID की detail निजे load हो जाएगी और अगर आपके UN में एक से जड़ा all employment होगी तो select employment options होगा select employment option में से उस employment को select करें जिस all employment को आप transfer करना चाहते हैं अगर आप एक से ज़्यादा all employment को transfer करना चाहते है तो one by one उन सभी को select करे तो आपको फिर से बटा दूँ कि अगर आप की UN में all employment एक ही होगी तो direct ही उसकी detail load हो जाएगी get detail बटन पर क्लिक करते ही अगर एक से ज़्यादा होगी तो select employment option सो होगा और उसमें से आपको select करना होगा तो आप जितनी भी all service को transfer करना चाहते है उसको select करना है उसको load करके उसकी detail को check कर लेना है मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ उसमें मुझे एक ही transfer करना है उसके बाद इस page को थोड़ा निज़े स्क्रॉल करना है और उसके बाद इस box को check करे select करे उसके बाद get otp बटन पर क्लिक करे अब यहाँ पर ok पर क्लिक करे अब आपके register mobile नमबर पर otp आया होगा उस otp को यहाँ पर enter करे और submit बटन पर क्लिक करे तो इस टेरा से हम transfer claim को submit कर सकते है transfer claim submit करने के बाद company employer से contact करे और उसे कहे कि मैंने transfer claim को submit किया है उसे अपरू करे ताकि claim जली से transfer हो सके transfer claim का status चेक करने के लिए online services option पर क्लिक करे उसके बाद track claim status option पर क्लिक करके track claim status page को open करे तो आप इस page के transfer claim status section में आपके transfer claim का status चेक कर सकते हो और आपने जिस भी previous या present employer को select करके transfer claim को submit किया है और आपका उससे contact नहीं हो रहा है वो आपका claim को approve नहीं कर रहा है और अगर उसके opposite previous या present employer से आपका contact होटा है और वो बोल्टा है कि मैं claim को approve कर दूँगा तो आप चाहे तो claim को cancel करके उसे select करके फिर से claim को submit कर सकते है तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही इस तरह की और भी वीडियो देखनी है तो चैनल को visit करके देख सकते है और इस तरह की new वीडियो के चैनल को subscribe करके notification bell को press कर दिजिए ताकि आपको new वीडियो के notification मिलती रहे